हेलो फ्रेंट्स दू सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेलकम फ्रेंट्स अलफधन पर विज्वल बेसिक की क्लासिज में आज हम एक टूल के बारे में सेखने वाले हैं जिसका नाम है आप्शन बटन बिसिकली च्वाइजीस के लिए हम यूज करते हैं यहां पर एक छोटा सा मैं आपको मिनी कैलकुलेटर का एक छोटा सा फ्रेंब के अंदर ही आपको एक और फ्रेंब बनाते हुए वहां परOptions बटन का इस्त माल कर न है हमने एट औप्शन बटन का इस्त माल कर आ है आप देख सकते हैं चोटे-चोटे सरकल में हमारे ऑप्शन बटन डीओ बटन आप बोल सकते हैं अगर आप वैप in Miche करते हैं तो option button का हमें use करते हुए एक छोटा सा calculator बनाना है और जैसे ही हम sum पर click करें तो दोनों text boxes में जो भी हमने number डाले होंगे उनका sum तीसरे boxes में दिखाई दे जाएगा label 1 पे हमारे operators के sign दिखाई देंगे label 2 में equal का sign हमें दिखाई देगा जब हम किसी subtract multiply divide modulus exponent square ये cube पर click करेंगे लेकिन यहाँ पर exponent, square और cube इन तीनों में हमारा दूसरा text box hide हो जाएगा चूकि इन सभी की values एक single box पर हमें calculate करना है तो आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है एक frame बनाना है frame के अंदर तीन control बनाने है text box दो level बनाने है उसी के अंदर एक frame बनाते हुए आपको 8 option बटन लेते हुए उनके नाम बदल देने है और एक button ले लेना है reset का reset से जो भी कुछ पहले हमने इन में feed करा होगा वो सब कुछ हट जाएगा अब थोड़ा से code के बारे में हम देख लेते हैं आप देखेंगे कि reset पे हमें क्या code करना है सबसे पहले आपको क्या code करना है text 1, 2 और 3 तीनों की value को आपको वापिस से 0 रखना है और label 1, 2 जो भी आपने show कराये थे उनको false रखना है और option 1 से लेकर 7 तक जो भी हमने define करे हैं उन सब की value को भी false रखना है false से मतलब उनके अंदर click का जो point दिखेगा वो हट जाएगा अभी मैं आपको practical नहीं बता रहा हूँ मैं सिर्फ आपको theoretical concept बता रहा हूँ आपको इसी का इस्तमाल करते हुए अपने code को run कराना है और मुझे comment box में बताना है कि आपने ये program चलाया तो आपको error मिली, program चला या क्या समझ नहीं आया उसी के according मैं आपको जब next video बनाऊंगा उसमें ये code अच्छे से explain करूँगा वैसे मुझे बिल्कुल यकीन है कि ये code देखने के बाद आप इसको अच्छे से कर पाएंगे आप इसका screenshot भी ले सकते हैं जिससे आपको code करने में help मिलेगी अब देख लेते हैं load event का code load event पे हमें पहले box दूसरे box और तीसरे box के value को खाली रखना है अपने fonts को change कर देना है font के size को change कर देना है label 1 और 2 हमें अभी visible नहीं कराने तो उनको false रख देंगे और इस तरीके से हमने font size ये सब चीजे load event पर डाल दी हैं अब बार आती है हमारी कि option 1 पे जब हम click करने तो क्या हो option 1 पे click करने पर पहले और दूसरे box की value को जोड़ कर हमें तीसरे box में डलवाना है label 1 पे हमें plus का sign दिखाना है label 2 पे हमें equal का sign दिखाना है label 1, 2 हमें true रखने है क्योंकि वो visible होने चाहिए क्योंकि result हमारा दोनों को calculation होकर जब दिखाई देगा तो वो दोनों box हमें दिखाई दे इसलिए हमने यहाँ पर true code का इस्तमाल करा है क्यों करा है क्योंकि जब हम false करा है तो वापिस true click करने पर some पे click करने पर वो आपिस दिखने लगे सपोज मैंने square पे click करा तो उस case में क्या होगा दूसरा box hide हो जाएगा आपका label हो जाएगा लेकिन आप पहले box पे click करेंगे तो वापिस से वो फिर से सेवन पे आपने multiply यूज करा है square के लिए and then आप देखेंगे option 8 पर cube के लिए हमने तीन बार multiply करा है तो यह हमारा चोटा सा code था example के तोर पर आपने लिखा बारा exponent 3 यानि कि बारा इंटू बारा इंटू बारा उसका जो यहाँ पर आपको result दिख रहा है वो 1728 आप यहाँ पर 5 6 7 कुछ भी number लिख सकते थे उसकी exponent वो बन जाएगी उसकी power बन जाएगी और जो भी result आएगा वो यहाँ शो करेगा जी सेट पर आप किलिक करेंगे तो सारी वैल्यू आपको री सेट होती हुई दिखाई देंगी तो यह था रन कराने पर जो आपको एक मिनी कैलकुलेटर यूज होता हुआ दिखाई देगा फर लूज है बन जाएगी और भी忘िकर जाएगी और करेंगी तो साफ तोंदी सेट हुआ मिनी तूंदー।